अंतर रास्ट्रिय महिला दिवस के मौके पर परधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की महिलाओं को नमन किया है नरेंद्र मोदी ने अंतर रास्ट्रिय महिला दिवस के मौके पर ट्वीट कर सब को बधाई दी उन्होंने महिलाओं की समाज में एहम भूमिका को सराहा और उन्हें सलाम किया पीम मोदी ने महिलाओं की निपुंता को सलाम करते हुए समाज में महिलाओं के अपरिहारी योगदान के परती आभार भी प्रकट किया है पीम मोदी ने ट्वीट कर कहा कि सरकार की महिलाओं के विकास के लिए योजनाओं का भी जिक्र करते हुए कहा बेटी बचाओ, बेटी परहाओ से लेकर बहतर स्वास्त और सिक्षा सुर्धाओं तक उनकी सरकार ने डिर्टा दिखाई है। उन्होंने कहा कि सरकार की कौसल विकास के लिए की जारी पहल और मुद्रा बैंक देश की नारी सक्ती को ससक्त करने में योगदान देगी। मूदी महिला समेलन में महिला ससक्ती करन पर पहले ही बोल चुके हैं और महिलाओं के योगदान को भी सराहा था। यहां पर सुस्मा जी के कोट का उलेख हुआ लेकिन मैं उसे महिला और पूरुष के संदर्म में नहीं कहना चाहता लेकिन एक बास ही है कि यह जो महिला शशक्ति करान यह मनोवज्यानि गवस्ता को बदलने के आवश्यक्ता मुझे लगती है ससक्ति करान उनका होता है जिनका ससक्ति करें नहीं है लेकिन जो इन ससक्त है उनका ससक्ति करान कों करें और यह बात मेरे गले नहीं उतरती कि पूरुष होते कौन है जो ससक्ति करेंगे लेकिन आवश्यक यह हैं कि हम स्वयम को पहचाने हम अपनी शक्तियों को तब तक नहीं पहचानते हैं जब तक हमें चुनोतियों से जूजने का आउसर नहीं आता है जितने भी प्रकार के समाज जीवन के सर्वे होते उसमें एक बात आती है अगर पत्दी का स्वरग्वास हो गया और पुरुष अकेला परिवार चलाता है तो नलंबा समय परिवार चला सकता है नलंबे समय वो जीवित रह सकता है और अगर पुरुष नहीं रहा और महिला को परिवार चलाने की जिम्मेबारी आ गई तो सारे सर्वे कहते हैं कि वह लंबे अर्षे तक जीविद भी रहती है और परिवार का लालन-पालन उत्तम तरीके से करके दिखाती है यह यह उस बात का सबूत है कि इनहरेंट जो सामर्थ और सक्ति इश्वर प्रदत आप लोगों को हैं महिलाओं को हैं जिसको पहचानना स्वयम में बहुत आवश्चक है आज कल मेनेजमेंट की दुनिया में एक शब्द बड़ा प्रचलीत है इबीटाव मल््टीस्टाव एक्टिविटी यह मल्टे टास्क एक्टिविटी दुनिया के कई देशों में जो विक्तित्व का Light करते होगा है वह एक सिंगल लेकर में कहीं रुकावट आ गई या कहीं और रास्ते पर जाने की नौबत आई तो नहीं कर पाता है अगर डेली उट को लिप्ट से जाने की आदत है दसफी मंजिल पर बैठा है और अचानक बिजली चली जाए तो स्टेर केसे कैसे नूते उतरना उसको घंटा लग जाता है क्या करूँ ऐसा लोग होते हैं मल्टी टास्क एक्टिविटी आज मेनेजरियल वर्ल में एक मल्टी टास्क एक्टिविटी में इससे बढ़कर कोई नहीं हो सकता है वो एफेम पर गाने भी सुनती हो विसिस्टर शक्ति के रुप में माना जाता है लेकिन हमारे देश में महिलाओं के और देखिए बच्चे को भी सुनतरा देती होगी यह कभी कभी हम थोड़ा डिसेक्शन करके चीज को देखें तो अंदाज आता है कि क्या सामर्थ दिया ह क्या शक्ति दिया है क्या हम इस शक्ति का गवरों करना जानते हैं इस सामर्थ को पहचानते हैं और ये भी देखिए उसकी सफलता का आँख बहुत उंचा है आप जहां जहां महिला को आवसर मिला है ये कौन फॉरेंड मिलिस्टर थे देश के नामी याद मिलाएगा लेकिन आख सुष्वाजी तुरंट याद आती है आपको सामर्थ हम अनुभो करते हैं हमारे पार्लामेंट में कई स्पिकर आए लेकिन जितने महिला स्पिकर आए हरे को ध्यान रहा होगा कि मेरा कुमारते सुमित्रा जी है हाज कल मैं भी बहुत बड़ी मात्रा में महिला स्पिकर रोल कर रही है जहां जहां उनको आवसर मिला अगर मैं नहीं जाता हूं कि जरे सर्वे किया है कंगी किया है लेकिन अगर अगर सरवे करे तो शायद पूरूशों को मिले हुए आवसर उनका success ratio and महिलाओं को मिला आउसर उनका success ratio मैं विश्वास से कहता हूँ महिलाओं को लिया हो इसका मतलब यह है कि सामर्त है हमारे देश में यह पहली सरकार ऐसी है जिसमें इतनी बड़ी मात्राम है महिला मंत्रियों का प्रतिनी दित्पा है क्योंकि मेरा conviction है कि उनको अगर आउसर मिले तो वो बहुत उत्तम परणाम दे सकते हैं और आज हम अनुभव भी कर रहे हैं कि परणाम देते हैं आप लोगों ने साइथ पिछली श्यतावदी के उतनार्द में आफरीका का एक छोटा सा देश रवांडा उसकी घटना साइद आपके कान पर अगर आई हो वहाँ एक बहुत बड़ा नरसमार हुआ लाखों की तादाद में लोग मारे गए और ज्यादा कर पुरुष मारे गए बात में महिलाओं ने देश की कमान समानी और हिम्मत के साथ में मैदान में आई आज उनके लोवर हाउस में करीब 65% विमन रिप्रेजेटिटिव है और इतनी भयंकन आपती से निकले हुए देश को महिलाओं ने लिडर्शिप दी और महिलाओं ने देश को भार निकाला आज रवांडा अपने पैरों पर खड़े होने की ताकत खड़ा हो गया ये अपने आप एक बहुत बड़ा उधारन है कि कठिनाईयों से गुजर के बाद भी जिनको आउसर मिला उन्होंने कितना बड़ा परिवर्तन किया है कितना बड़ा परिणाम लाया है और इसलिए लेकिन एक जनप्रती निदी के नाते है हम ससक्त हो कि हम राष्ट को ससक्त बनाने में कोई एक्ष्ट्रा भूमी का अधा कर सकते हैं क्या राष्ट को ससक्त बनाने में बजेट काम नहीं आता है राष्ट को ससक्त बनाने में रोड राष्टे पॉर्ट एरपोर्ट बिल्डिंग भवन इमारते ये काम नहीं आती है राष्ट को ससक्त बनाता है राष्ट का जन जन राष्ट को ससक्त बनाता है राश को ससक्त बनाता है राश का नागरीक और नागरीक को अगर कोई ससक्त बनाता है उसको अगर सामर्थवान बनाता है उसको अगर चरितवान बनाता है तो मा बनाती है उससे बड़ा राश का निर्माण और कोई नहीं कर सकता उससे बड़ा राश का निर्माण राश का ससक कोई नहीं कर सकता जो सदियों से माताएं बहने करती आई है कि पीडियों तक कि उत्तम रत्नों को देख करके कि समाज जीवन का सबसे मुनभूत काम आपके तो द्वारा हुआ है लेकिन जो हुआ है उसका अगर गर्व नहीं होगा हमी एक इन्फेरिटी कॉंप्लेक्स में रहेंगे हमी सोचेंगे कि नई उन लोगों का ज्यादा अच्छा है तब तो मैं नहीं मानता हूं कि ये आगे बढ़ने का जो आपका इरादा है उसको करने में कोई मदद रूप होगा है हम स्वयम ही इतने सामर्दवान है इसका एसास करें और यह मेरे कहने के करणा है नहीं आप है कभी कभार कि नारी के दो रूप घर में अगर उचूले पर खाना पका रही है चपाथी बना रही है और चपाती बनाते बनाते सायद उसवसे तोड़ी भाप निकल गई स्टीम निकल आई और उसकी उंगली जल गई कुंद लेकिन वो उसका थ्यान खाने में नहीं रहता है पकाने में नहीं रहता है वो पतिदेव करेंगे अने का इंटजार करती है का तीन बार खिरकी में जाके देखेगी कहीं आए तो नहीं है और इसकी कोशेश रहती हैं कि वह आते ही उनको सामने यह जलती हुई उंगली का चित्र खड़ा करें कि उसको लगता है कि मेरे पति देव देखें कि आज मैं चपाती बनाते बेता मेरी उंगली जल गई है फूंक लगाएगी उनके पानी मांगे देती हूं पानी जली है दो घंटे पहले और पति आएंगे उसको कहें कि कुछ लगा लीजिए बोही नारी चपाती से भाप निकलती हैं तो हंगली अगर थोड़ी सबी जल गई पति का इंतजार करती हैं कि पति देखें लेकिन अगर महले में आंग लग गई मां गई है बाजार में सब खरीदने के लिए अच्छा सा डिसकाउंट सेल चल रहा है 10 परसेंट 20 परसेंट साड़ी आई है बहुत बढ़िया और नारी गई हैं वहाँ पर्चेजिंग के लिए साड़िया देख रही हैं और पता चलें कि उस महले में आग लगी हैं कि उन सारी साड़ियों को लाप मार करके वो दोड़त अच्छा है